हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे इस brand new YouTube channel V for value पे। आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं एक ऐसे स्टॉक के बारे में जो सदियों से हमारे बीच रहता आया है, बट आज के टाइम पे वो थोड़ा बहुत फ्लक्चुएट होकर लाइक 40 टू 45 परसेंट डिस्काउंट पे ट्रेड कर रहा है। ये एक ऐसा स्टॉक है जिस पे प्रमोटर्स की होल्डिंग लगातार बरकरार रही है, साथ ही साथ इसका कैश फ्लो भी अच्छा है, प्लस ये स्टॉक आपको रेगुलर बेसिस पे डिविडेंड प्रोवाइड करता है। तो आई होप आप सब इस स्टॉक का नाम ज़रूर जानना चाहेंगे, जो कि मैं आपको इस वीडियो के दौरान ज़रूर बताऊंगा। बस मुझे आपसे एक ही रिक्वेस्ट है, अगर आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके उस बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करिएगा। साथ ही इस वीडियो को भी ज़रूर लाइक करिएगा, ताकि मैं आने वाले टाइम पे आपको और ज़्यादा ऐसे ही वीडियो प्रोवाइड कर सकूं, जिससे कि आप भी इस हंसते खेलते मार्केट में कुछ पैसा कमा सके। So without wasting any time let's start the video. तो सबसे पहले हम उस स्टॉक के कुछ फंडामेंटल्स के बारे में बात कर लेते हैं, देन मैं आपको उसका नाम भी बताऊंगा, तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। सो, जिस स्टॉक के बारे में मैं आपसे बात कर रहा हूँ वो अभी करंटली ट्रेड कर रहा है एक सौ सत्रह रुपये में, जिसने आज के टाइम पे, आज जो तारीख है 6 जनवरी 2022, जो मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ, तो इस समय ये स्टॉक जो है ये एक सौ सत्रह रुपये पे ट्रेड कर रहा है। तो आज के टाइम पे मैं आपको बताता हूँ, अभी लास्ट वन मंथ में, वन वीक में इसने फाइव परसेंट का रिटर्न दिया है, लेकिन अगर आप वही वन मंथ में जाते हैं फोर परसेंट का down return, then one year के रिटर्न में आपको ट्वेंटी फोर परसेंट का रिटर्न दे रहा है। बट आप इसके, जैसे मैं आपको बताता हूँ, फाइव ईयर्स में डाउन जा रहा है, मैक्स में मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए, ये इसने हाई बनाया था दो हज़ार सत्रह को दो सौ सोलह रुपये का, दो सौ छब्बीस रुपये का, बट अभी के टाइम पे आप देखेंगे तो ये ऑलमोस्ट 48% डाउन ट्रेंड में ये ट्रेड कर रहा है। इसके पीछे काफ़ी सारे रीजंस हैं, like due to other competition जो बीच में उठे थे, बट आज के टाइम पे ये स्टॉक एक मोनोपोली है। इसका मार्केट कैप ऑलमोस्ट 28% से ज़्यादा का है पूरे सेक्टर में, तो आप कह सकते हैं ये वन ऑफ द लार्जेस्ट है, तो इस वजह से ये मोनोपोली बिजनेस में आता है। हाँ, इसके कॉम्पिटिटर्स अभी भी अवेलेबल हैं, लेकिन आप देखिए, मैं आपको इनका शेयर होल्डिंग पैटर्न दिखाता हूँ। ये देखिए होल्डिंग्स में, हम्म, ये रहा, देखिए दिसंबर 2020 सब सेम है, 2000 मार्च में 2021 में भी ठीक है, जून में, सितंबर में। आज तक इनके प्रमोटर्स की होल्डिंग ना ही कम हुई है ना ही ज़्यादा, नो मैटर स्टॉक कितना ही ज़्यादा गिर रहा हो, बट प्रमोटर्स ने आज तक इस स्टॉक पे अपना होप नहीं खोया। प्रमोटर्स की होल्डिंग से क्या पता चलता है कि जितना ज़्यादा प्रमोटर्स अपने आप को होल्ड रखते हैं उतना ज़्यादा हमें ट्रस्ट होता है, क्योंकि जो कंपनी चला रहा है अगर उसे ही अपने कंपनी में ट्रस्ट नहीं होगा तो वो प्रमोटर्स अपनी होल्डिंग को बेच देगा, राइट, अपने शेयर्स को बेच देगा। बट ऐसा नहीं कर रहा, इट मीन्स उन्हें अपने बिजनेस और फंडामेंटल पे पूरा विश्वास है। मैं आपको इसके कुछ इनकम स्टेटमेंट दिखाता हूँ। ये देखिए, ये इनका नेट इनकम देख रहे हैं आप, ये 2015 से मैं आपको दिखाता हूँ, ये 4000 करोड़, देन 12000 करोड़, देन 19000 करोड़, 22000 करोड़, देन 17000 करोड़। थोड़ी सी गिरावट देखने को मिली। एंड आप ये जानते ही हैं 2020 में due to lockdown and Covid 19 ये नेगेटिव परफॉर्मेंस दिखाया पहली बार। देन जैसे ही लॉकडाउन की स्थिति थोड़ी सी ही सुधरी, इनने ज़बरदस्त रिटर्न मतलब ज़बरदस्त इनकम दिखाए। ये आपका नेट इनकम है, यानी आफ्टर टैक्स इनकम। तो ये देख सकते हैं 21,000 करोड़, कितना अच्छा एक इनकम रेवेन्यू इनने जनरेट करा। साथ ही साथ आप ये देख सकते हैं कैश फ्लो, जो कि आप जानते ही हैं कौन बात करता है इसके बारे में, हमारे one of the best investor. तो ये देख सकते हैं आप फ्री कैश फ्लो, इस कंपनी का फ्री कैश फ्लो भी काफ़ी अच्छी तरीके से बढ़ रहा था। ये देखिए 18,000 करोड़ पहले था, 20, 22, 18,000 करोड़, चौबीस। देन यहाँ पे आपको नेगेटिव में देखने को मिल रहा है जस्ट बिकॉज आप जानती हैं हमारे कोविड जी। उसके बाद ये देखिए, यही एक लौता रीज़न है जिस वजह से मैं आपको बोल रहा हूँ कि आने वाले टाइम पे ये कंपनी आपको काफ़ी अच्छा प्रदर्शन करते हुए दिखा सकती है। इसने आज तक इतना अच्छा कैश फ्लो एक बार बनाया था 2015 में, और आप फिर जानते ही हैं 2015 के बाद 2017 के बीच में क्या ही रैली देखने को मिली थी। ये देखिए आप ओवरव्यू में दिखा देता हूँ, ये मैक्स में जाते हैं, ये देखिए 2015 कहाँ गया, ये रहा। 2015 से ये जो रैली स्टार्ट हुई है ये हुई है लगभग 121% का रिटर्न, और आज के टाइम पे सेम वही चीज़ हमें देखने को मिल रही है। आप समझ सकते हैं मेरे कहने का मतलब मैं क्यों इस स्टॉक को ज़्यादा रिकमेंड कर रहा हूँ। यही रीज़न है कि आज के टाइम पे ये जो स्टॉक है, आपको दिखा देता हूँ दोबारा, ये देखिए आज के टाइम पे ये जो स्टॉक है ऑलमोस्ट अपने ऑल टाइम हाई से 48% डाउन ट्रेंड कर रहा है और इतनी अच्छी कैश फ्लो के साथ। तो आप समझ सकते हैं अभी के टाइम पे जो स्टॉक है ये कितना ज़्यादा आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है। और मैं आपको एक और इंपॉर्टेंट चीज़ दिखाता हूँ, इनका डिविडेंड पैटर्न। ये अपने कंपनीज में डिविडेंड किस तरीके से अनाउंस करते हैं, ये देखिए ऑलमोस्ट 2021 में इस कंपनी ने चार बार, जी हाँ दोस्तों, चार बार डिविडेंड अनाउंस कर रखा है। सात रुपये, तीन रुपये, एक रुपये, पाँच रुपये। ये मान लीजिए सात, पाँच, चौदह, एक पंद्रह, सोलह, अट्ठारह रुपये, बीस रुपये के समथिंग इन्होंने डिविडेंड दिया। तो सौ रुपये के शेयर में अगर आपको बीस रुपये डिविडेंड मिल रहा है एक कंपनी से, तो मतलब आप ये समझ लीजिए कि साल का बीस परसेंट का रिटर्न तो आपने अपने डिविडेंड, आपने अपने डिविडेंड से कमा लिया, और जो ऐसे कंपनी के रिटर्न है वो आपका बोनस हो गया। ये देखिए 2020 में केवल एक बार, क्योंकि आप समझते हैं कोविड नाइन्टीन जब कंपनी माइनस में परफॉर्म कर रही थी तब भी इसने डिविडेंड दिया। 2019 में दो बार, 2018 में तीन बार। अगर आप देखेंगे तो मैं आपको ऐसे दिखा सकता हूँ, हर बार ये कंपनी दो बार, तीन बार, दो बार, तीन बार, चार बार अच्छे खासे अमाउंट। ये देखिए उन्नीस रुपये का डिविडेंड, 2018 में, फिर 2002 रुपये का, फिर छः रुपये का। मतलब ये समझ लीजिए पंद्रह बीस रुपये तो आपको डिविडेंड में मिल रहे हैं एवरी ईयर सौ रुपये के स्टॉक में। आपको और बताइए क्या चाहिए एक स्टॉक से। आप इसे लॉन्ग टर्म के लिए बाय कर सकते हैं, लेकिन मैं आपको बताता हूँ बाय करने का मेथड। उससे पहले कंपनी का नाम जो है वो है Indian Oil Corporation Limited. I hope काफ़ी सारे कंपनी मतलब काफ़ी सारे लोग इस शेयर के बारे में जानते होंगे, बहुत ही जानी मानी कंपनी है। तो ये जो कंपनी है इसमें आपको शेयर किस तरीके से लेना है एंड में मैं आई होप आपको पता हो, मैं ये भी बताता हूँ। तो इसमें एसआईपी का मेथड काम नहीं आएगा, क्योंकि आप देख सकते हैं आप सौ सौ रुपये इन्वेस्ट कर रहे हैं, बट यहाँ पे एसआईपी का मेथड आपको काम नहीं आ रहा, क्योंकि बीच में शेयर कई बार डाउन परफॉर्म भी कर रहा है, राइट। तो आपको इसमें क्या करना है, आपको इसमें डिप डिप बाइंग करनी है। जैसे यहाँ पे डिप आया, बाय कर लिया। आपका एवरी मंथ का आपको एनालाइज करना है कि कब डिप दिख रहा है, जिस हिसाब से आपको डिप दिखता है उस हिसाब से आपको बाय करना है, ताकि आप एक एवरेज आउट निकाल सकें और अपना मैक्सिमम प्रॉफिट वहाँ से अर्न कर सकें। तो अभी जैसे आपको दिख पा रहा होगा, जैसे वन वीक का आप देख रहे हैं तो आपको प्रॉफिट दिख रहा है, बट वन मंथ में फोर परसेंट लॉस। तो इट मीन्स अभी ये लॉस में जो चल रहा था ये दोबारा यहाँ से उठना चालू हो गया। तो जहाँ आप सौ रुपये का ले रहे हैं एक सौ सत्रह, मतलब दस पाँच रुपये आपको इतना ज़्यादा बड़ा अमाउंट नहीं पड़ेगा अगर आप एक अच्छी खासी क्वांटिटी में शेयर बाय करते हैं इन द लॉन्ग टर्म. आपको एक बार में ही बाय नहीं करना, धीरे धीरे बाय करना है। आई होप आप मेरी बात समझ पा रहे हो मैं क्या कहना चाहता हूँ आपसे। तो धीरे धीरे आप स्टॉक के मतलब स्टॉक्स को अपने पोर्टफोलियो में जगह दीजिए, लाइक सौ शेयर, पाँच सौ शेयर। ऐसे ही नहीं कि आपको एकदम में ही जमा कर लेने हैं, आप चाहे तो पचास शेयर, दस शेयर, बीस शेयर से भी शुरू कर सकते हैं, पर धीरे धीरे जगह देंगे तो ये आपके लिए काफ़ी अच्छी इन्वेस्टमेंट बनेगी, क्योंकि अभी के टाइम पे ये जो शेयर है ये अपने ऑल टाइम हाई से ऑलमोस्ट 55-58% लो ट्रेंड कर रहा है। तो आई होप आप मेरी बात समझ पा रहे हो। और तो और लार्ज कैप है तो आप समझ सकते हैं ऑलमोस्ट इस शेयर की शुरुआत हुई थी 2000 में, काफ़ी सारे इनने क्रैशेस देखे हैं, आज भी ये शेयर टिका हुआ है। मैं और आप दोनों ही जानते हैं कि हम सारे इनकी सर्विसेज को उठाते हैं। तो आई होप आपको ये वीडियो थोड़ी बहुत इन्फॉर्मेटिव लगी हो। एंड आई स्ट्रांगली रिक्वेस्ट, अगर आपको इस वीडियो से थोड़ी सी भी इन्फॉर्मेशन मिली है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, ताकि आने वाले टाइम पे ऐसे ही कुछ और fundamental news update and new new stocks related video मैं आप तक पहुंचा सकूं। जल्दी मिलते हैं ऐसी एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए stay safe and good bye. Thank you दोस्तों।